Hello everyone, I welcome you all once again to this channel Prabhavi competition. अब मैं सबका स्वागत करता हूं एंड आशा और उम्मीद करता हूं कि आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। जैसा कि आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है कि हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि कैसे अभी जो bihar ssc cgl का एग्ज़ाम है, जो कि काफ़ी नज़दीक आ चुका है, प्रोबेबल डेट 26 या 27 होना है, 26 या 27 होना है, नवंबर की बात कर रहा हूँ। तो काफ़ी क्लोज ये एग्ज़ाम है और ये एग्ज़ाम एक ऐसा एग्ज़ाम है जिसे आप बड़े आसानी से क्लियर कर सकते हो, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है आपको इसमें। और इसमें कुछ मदद करने के लिए सेवन डेज़ में कैसे आप, आपकी तैयारी चल ही रही होगी, मैं मानता हूँ आपकी तैयारी चल रही होगी, बट कैसे आप अपनी तैयारी को एकदम चैनलाइज तरीके से सात दिन के अंदर कंप्लीट कर सकते हो, वो मैं इस वीडियो में बात करूँगा। और उसका प्लान भी मेरे पास है, पूरा प्लान है, पूरी स्ट्रैटेजी है, पूरा मटेरियल भी है, क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। क्योंकि देखो, जितना आपने थ्योरी पढ़ा वो हो गया, अब अब थ्योरी अब बार बार नहीं पढ़ते रहना है। अब आपको मैक्सिमम आउटपुट लेने के लिए आपको रिवाइज़ करना है, रिवाइज़ करना है वो भी क्वेश्चन फॉर्म में। तो मेरे चैनल पे काफ़ी मटेरियल है, जो नहीं है मैं अदर सोर्सेज से बताऊंगा कहाँ से आपको कैसे क्या करना है। तो <clears throat> भैया मुझे अपना टाइम दे दो और मैं आपको स्ट्रेटजी बता रहा हूँ, आप हंड्रेड परसेंट उसको अमल करो और हंड्रेड परसेंट रिजल्ट लो, यही प्लान है। सेवन डेज़ में, सेवन डेज़ में मैं बताऊंगा, अभी आ, सब कुछ आपको क्लियर करूंगा कैसे आप इस bihar ssc cgl 3 को क्रैक कर सकते हो अपनी तैयारी के साथ। तो आप कहोगे कि सर एग्ज़ाम तो छब्बीस को है, सत्ताईस को है, आप सेवन डेज़ का ही क्यों लेके आओ? ऐसा नहीं है, आगे का भी प्लान मैं लेके आऊँगा, क्योंकि मुझे पुख्ता बनाना है आपको, बिल्कुल ही ऐसा कर देना है ताकि आपका जो है एक भी क्वेश्चन छूटे ना। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं वो क्या स्ट्रेटेजी है। उस स्ट्रेटेजी को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा syllabus देख लीजिए। syllabus क्या है इसका? जनरल नॉलेज है। जनरल नॉलेज में <clears throat> मेरा गला भी थोड़ा सा ख़राब है, I am sorry for that. General knowledge में हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, पॉलिटी है, इकोनॉमिक्स है, बिहार है, बिहार में बिहार स्पेशल की बात कर रहा हूँ, और करंट है। ये टोटल जो है ये पचास नंबर का है। इसके अलावा आपका मैथ और साइंस जो है वो पचास नंबर का है, जिसमें पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे, पच्चीस मैथ का रहेगा, पच्चीस साइंस का रहेगा। रीजनिंग टोटल पचास क्वेश्चन रहेंगे, यानी कि टोटल आपका जो ये क्वेश्चन रहने वाला है वन फिफ्टी रहेगा और एक क्वेश्चन की वैल्यू है चार नंबर, तो इसलिए ये हो जाएगा टोटल छः सौ का। छः सौ का एग्ज़ाम है।
नेगेटिव मार्किंग है वन बाई फोर्थ, मतलब कि एक क्वेश्चन गलत करोगे तो जितने मार्क्स है उसका वन बाई फोर्थ कट जाएगा, यानी कि एक नंबर कट जाएगा। एक सही करोगे तो चार नंबर मिलेगा और एक गलत करोगे तो एक कम हो जाएगा। ये इसका सिस्टम है कुछ। साथ में ये भी है कि क्वालिफाइंग नेचर का है, ऐसा नहीं कि आपका मेरिट बनाएगा। पीटी है ये, पीटी का सिलेबस हम लोग देख रहे हैं, पीटी को ही पहले फोकस कर रहे हैं। मेंस का आएगा तो मेंस की भी स्ट्रेटेजी बनाएंगे और साथ में प्रिपेयर करेंगे, ठीक है। दो घंटे पंद्रह मिनट मिलेंगे, दो आवर्स फिफ्टीन मिनट आपको मिलेगा, ठीक है। इसी में आपको करना है, यानी कि 135 मिनट में आपको 150 क्वेश्चन करना है, लगभग 50 सेकेंड के आसपास टाइम मिलेगा आपको, लगभग 50 सेकेंड के आसपास टाइम मिलेगा, ठीक है। ध्यान रखना है कि नॉर्मलाइजेशन भी हो सकता है, क्योंकि एक से ज़्यादा शिफ्ट में एग्जामिन एग्जामिनेशन होने का चांस है। नॉर्मलाइजेशन जब मैं बोल रहा हूँ इसका मतलब ये है कि इसमें क्या होता है कि जो जितना सही करता है ना, मतलब चार दिन में मान लो चार पे शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ, तो ज़रूरी तो नहीं है कि सबका पेपर का लेवल सेम हो। तो उसमें क्या करते हैं वो लोग कि आपका देखा जाता है कि कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए और कितना परसेंटेज आपकी एक्यूरेसी पे मैटर करता है। तो एक्यूरेट भी रहना आपको, ज़्यादा गलतियां भी नहीं करनी। जो जो एक्यूरेट होगा उसका नॉर्मलाइजेशन में उसको ज़्यादा मार्क्स मिल जाते हैं। तो इन सारी बातों का आपको ध्यान भी रखना है। तो देखिए जनरल नॉलेज में और साइंस में, इसमें मैं आपकी हंड्रेड परसेंट मदद करने वाला हूँ। और वो जो सात दिन लिखा है ना, वो सात दिन का प्लान ही यही है। मैथ रीजनिंग में अभी आपको सोर्स बता दूंगा कैसे पढ़ना है। मैथ के लिए आर एस अग्रवाल पढ़िए और रीजनिंग के लिए आपके पास कोई स्टैंडर्ड बुक होनी चाहिए। लेकिन इसमें मैं अभी आपकी कोई मदद नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मैंने खुद इस पे कोई कंटेंट नहीं तैयार किया है, तो मैं आपकी कैसे ही मदद करूं। मैं आपके पचहत्तर नंबर की मदद कर दूंगा, जो कि मैं गारंटी दे रहा हूं, अगर वो फॉलो कर लोगे तो इसमें पचहत्तर में पचहत्तर ही आएगा आपका। गलती आप करके आओगे वो बात अलग है, बट सारे क्वेश्चन फैमिलियर होंगे आपके हंड्रेड परसेंट, ये मेरी गारंटी है। <clears throat> मैथ और रीजनिंग के लिए तो आपको प्रैक्टिस करना ही करना है, वो तो आपको प्रैक्टिस करना ही पड़ेगा, उसका कोई सोल्यूशन नहीं है। वो आप प्रैक्टिस कीजिए, आप उस अपने कॉन्सेप्ट को साफ कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट हो, होगा ये मैथ और रीजनिंग, क्योंकि पचहत्तर जो है ना ये स्कोरिंग सब्जेक्ट है, लेकिन ये पचहत्तर जो है यही पे असली लड़ाई है। ये पचहत्तर तो सभी कर लेंगे, जिसको पता है पता है, जिसको नहीं पता नहीं पता, लेकिन ये पचहत्तर असली लड़ाई है, क्योंकि इस, इस पचहत्तर को गेन करने के लिए जो ताकत चाहिए वो आपको अभी लगाना पड़ेगा और वो मैं दिलवा के रहूँगा। तो हम देखेंगे कि कैसे हम हिस्ट्री, देखिए इनमें भी जो जनरल नॉलेज में ये पचास नंबर का आता है ना, इसमें भी इकोनॉमिक्स बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, दो तीन क्वेश्चन आएंगे वो करंट से आप देख लेना।
ठीक है। जैसे बिहार भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, तो इसलिए मैंने अपना जो कंटेंट भी है उसी हिसाब से रखा है कि आपका काम हो जाए और अच्छे से काम हो जाए। ऐसा नहीं कि मतलब काम हो जाएगा मतलब कि पचहत्तर में सर आपके तो चालीस ही क्वेश्चन है, नहीं, पचहत्तर के पचहत्तर क्वेश्चन इसी से आएंगे, पहले ही बता रहा हूँ, पचहत्तर के पचहत्तर इसी से आएंगे, बस आपको अच्छे से तैयारी करना है, समझ गए। मैथ, अब मैं और रीजनिंग, मैथ और रीजनिंग आप तैयार कीजिए जिस सोर्स से कर रहे हैं। उम्मीद कर रहा हूँ कि कोई ना कोई सोर्स पकड़ रखा होगा आपने, करो। लेकिन जनरल नॉलेज भैया डिपेंडेंट हो जाओ। मैं बता रहा हूँ पचहत्तर के पचहत्तर इसी से आएंगे, गारंटी है। आज बोल रहा हूँ, उस दिन कोट करना मुझे कि सर आपसे एक ये क्वेश्चन नहीं आया था, एक भी क्वेश्चन नहीं आया तो मुझे बताना, ऐसे नहीं बोल रहा हूँ, आएंगे तो आएंगे। हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स के मैं एक दो क्वेश्चन इकोनॉमिक्स में एक स्किप करूँगा, मैं बोलूँगा कि आप स्किप कर दो, मत इसके पीछे पड़ो, क्योंकि एक आधा क्वेश्चन के पीछे आपकी एनर्जी ज़्यादा लग जाएगी, कुछ मिलने वाला है नहीं। तो करंट से देखेंगे इसको, ठीक है। बिहार स्पेशल तक मैं आपको प्रोवाइड करूँगा, करंट भी प्रोवाइड करूँगा। तो ये हमने syllabus देखा। अब वो प्लान क्या है भैया, आपने तो बोल दिया सात दिन का, वो प्लान दिखाइए, ठीक है। वो प्लान पे आते हैं। वो प्लान ये है, इसमें आप देख रहे हो छः ही दिन लिखा है, सातवां दिन आपका रेस्ट है। सात दिन में <laughs> सातों दिन तो नहीं पढ़ोगे ना, एक दिन रेस्ट के लिए भी रखा है मैंने, मात्र छः दिन एफर्ट डालना है। मेरे चैनल पे मैंने एक प्लेलिस्ट भी बना दिया है ताकि आपको दिक्कत ना हो, कंटेंट उसमें सारा भरा हुआ है। प्लेलिस्ट है bihar ssc, bihar ssc cgl 3 के नाम से प्लेलिस्ट है। वो प्लेलिस्ट में ही ये सब आपको मैंने वहाँ पे प्लेलिस्ट है और यहाँ पे डिटेल है कैसे पढ़ना है। तो डे वन में क्या करोगे, डे वन में एक मैंने, मैंने प्लेलिस्ट में मेरे, एक वीडियो है हिस्ट्री का, जो कि पाँच घंटे का है, पाँच घंटे का है, करीब करीब दो हज़ार के आसपास, दो हज़ार प्लस ही क्वेश्चन होगा, एम सी क्यू है, और इससे बाहर नहीं आना है। बोल रहा हूँ इससे बाहर नहीं आना है तो नहीं आना है। दो हज़ार प्लस क्वेश्चन है उसमें एम सी क्यू, और इसको आपको देखना है डे वन में पाँच घंटे का। चलो मैं एक बार आपको ना प्लेलिस्ट दिखा ही देता हूँ, फिर मैं आपको ये, ये ना ये टाइमलाइन पे आता हूँ फिर वापस, जस्ट ए सेकेंड। अब ये जैसे कि <clears throat> आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट पे हो, चैनल के प्लेलिस्ट पे आप, चैनल के पेज पे हो, मेन पेज पे, आप प्लेलिस्ट पे क्लिक करना, प्लेलिस्ट पे क्लिक करना यहाँ पे, ठीक है, प्लेलिस्ट पे क्लिक करना। फिर यहाँ पे आपको ऊपर ही जस्ट मैंने क्रिएट किया है ये नाइन वीडियोस का bihar ssc cgl 3, और ये मास्टर वीडियोस है। नौ वीडियोस में कैसे तैयारी कर पाओगे, क्यों? क्योंकि मास्टर वीडियो है, ठीक है, इसलिए आपकी तैयारी हो जाएगी।
सारे के सारे बड़े बड़े वीडियो हैं, मास्टर वीडियोस हैं। तो देखो डे वन में मैंने बताया था कि आपको ये वाला, एक मिनट मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वाला जो है वीडियो हिस्ट्री थ्रू एमसीक्यू, ये आपको देखना है डे वन में। डे टू में ऐसे ही, अभी मैं यहाँ बता देता हूँ, वहाँ भी दिखा दूंगा उस चार्ट पे भी, उस चार्ट का आप स्क्रीनशॉट ले लेना। यहाँ पे आपको ज्योग्राफी पढ़ना है, साढ़े पाँच घंटे का वीडियो है। डे थ्री में आपको दो वीडियो देखने हैं, ये आ, आपका पॉलिटी वाला और इसमें एक बिहार स्पेशल भी है हिस्ट्री वाला, ये दोनों देखना है आपको। डे फोर में आपको ये दो वीडियो देखने हैं, बिहार ज्योग्राफी और speedy का ये कंप्लीट मैगजीन है, वन लाइनर और एमसीक्यू, इसको ज़रूर देखना है क्योंकि दस नंबर का जो है करंट भी आएगा, दस नंबर का करंट भी आएगा। तो आपका बिहार स्पेशल और आपका हो गया इस करंट, ये देखना है। फिर अगले दिन नेक्स्ट डे फिफ्थ डे को आपको केमिस्ट्री और फिजिक्स दोनों साथ में देखना है, क्योंकि ढाई और तीन घंटा यानी कि साढ़े पाँच घंटे का ये वीडियो आपको देखना है। फिर डे सेवन को आपको देख लेना है बायोलॉजी। ये आपका पचहत्तर नंबर का कंप्लीट आपको तैयारी करवा देगा, कंप्लीट। ये है पूरा प्लान, ये है पूरा प्लान। अब जैसे कि उसी स्लाइड पे चलते हैं हम लोग, ये वही चीज़ यहाँ पे लिखी गई है जो मैं अभी बताया आपको। वहाँ पे प्लेलिस्ट है, प्लेलिस्ट है, आप प्लेलिस्ट में डे वन में हिस्ट्री की वीडियो देखना, डे टू में प्लेलिस्ट में ज्योग्राफी की वीडियो देखना, डे थ्री में आप पॉलिटी और बिहार की हिस्ट्री आप देखना, डे फोर में बिहार की ज्योग्राफी और करंट आपको कंप्लीट देखना है क्योंकि करंट का भी बहुत बड़ा पोर्शन है। डे फाइव में आपको केमिस्ट्री और फिजिक्स का वीडियो देखना है और डे एट में आपको बायोलॉजी देखना है। ये तो हो गया छः दिन का प्लान। सातवें दिन रेस्ट लेना आपको, रेस्ट लेना, बाकी जो करना है करते रहो। मैं पाँच पाँच घंटे टाइप ही रखा हूँ क्योंकि मैं ये समझ रहा हूँ कि दो तीन घंटे आप मैथ भी लगा रहे होगे, मैथ और रीजनिंग, इसीलिए मैंने पाँच पाँच घंटे का ही दिया, वरना मैं मैं वैसा आदमी हूँ जो नौ नौ घंटे का प्लान देता हूँ। बट मैं भी आपके ऊपर स्ट्रेस ज़्यादा नहीं डालना चाहता, लेकिन आपकी हेल्प हो जाएगी। और इसके बाद ये कंप्लीट होगा अपना। आज क्या डेट है, आज चलो जो भी डेट है, नेक्स्ट सेवन डेज बाद मैं आपके पास नेक्स्ट सेवन डे एक और ऐसी ही वीडियो लेके आऊँगा जिसमें मैं फिर से एक्सप्लेन करूँगा नेक्स्ट सेवन डेज की स्ट्रेटजी, नेक्स्ट सेवन डेज की स्ट्रेटजी, जिसमें मैं क्या करूँगा, अब इस बार थोड़ा लेवल इसका और इंक्रीज़ करूँगा और को, कोशिश रहेगी कि फिफ्टी परसेंट रिपीटेटिव क्वेश्चन और फिफ्टी परसेंट नए हो, ठीक है, ताकि आपका रिवीजन टाइप का हो जाए। तो ऐसे ही लंबे लंबे वीडियोस का एक और लिस्ट लेके आऊँगा ताकि आपका ये देखो, आपने पढ़ लिया लूसेंट हो गया भाई, अब उसको दस बार नहीं करना है आपको, अब एमसीक्यू पे ध्यान देना है, कौन सा एमसीक्यू आएगा कौन सा नहीं आएगा। और this is the way, this is the correct way, otherwise you are going to be wasted. And all the videos are in English, English में है, इंग्लिश मीडियम वालों के लिए बहुत हेल्पफुल होगा, हिंदी वाले भी देख सकते हैं।
ठीक है, तो वो सेवन डेज़ का प्लान इसके बाद लेके आऊँगा। कंप्लीशन आप करोगे, आप कमेंट भी करना कि सर ये कंप्लीट हो गया, ये कंप्लीट हो गया, वीडियो में ही कर देना, कमेंट सारा मुझे दिखता है। तो आप सेवन डेज़ में, मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप यहाँ पे काम चोरी नहीं करोगे। काम चोरी का मतलब कि भैया आपको नौकरी चाहिए, मुझे नहीं। आपको एफर्ट डालना ही पड़ेगा। मैं गाइड कर सकता हूँ, मैं प्लेलिस्ट बना सकता हूँ, मैं कंप्लीट प्लान दे सकता हूँ। तो ये सेवन सेवन डेज़ का हो गया, फोर्टीन डेज़ का प्लान अपना। फिर लास्ट में मैं सेवन डेज़ जो लेके आऊँगा उसमें मैं कोशिश करूँगा कि आपसे टेस्ट लगवाऊँ, टेस्ट लगवाऊँ और एक बार और रिवीजन करवा दूँ उसी सेवन डेज़ में, इंटेंस, इंटेंस रिवीजन। तो ये कंप्लीट छब्बीस से सत्ताईस तक मैं आपके साथ ही हूँ, ठीक है। आपको कोई डाउट है तो आप मुझे आ, कमेंट करके आप जो भी डाउट आएगा वो पूछ सकते हो, ठीक है। आई होप कि आपको ये प्लान समझ में आया होगा एंड इसकी इम्पोर्टेंस समझ में आई होगी, क्योंकि आप अगर ये कंप्लीट ये प्लान फॉलो करते हो तो एक एक जो है ना, एक एक वीडियो में कम से कम दो दो ढाई ढाई हज़ार क्वेश्चन है। तो नाइन वीडियो तो आपको ऐसे ही दिख रहे हैं। नाइन वीडियोज़ में मतलब कि आप लगभग पंद्रह हज़ार प्लस क्वेश्चन सॉल्व करोगे, पंद्रह हज़ार प्लस, जो कि इससे हट के तो आपके एग्जाम में आना ही नहीं है। साथ में एक्सप्लेनेशन में एक दो क्वेश्चन और मैं बढ़वा देता हूँ एक्सप्लेनेशन के साथ, तो वो आपको एड ऑन होता है। चलिए, आई होप कि आपको ये प्लान पसंद आया होगा। पसंद आया तो ज़रूर इसको फॉलो कीजिए। प्लान बनाना आसान है, प्लान को देखना, सोचना, समझना आसान है, लेकिन फॉलो करना बहुत मुश्किल है। कहते हैं ना, plan your plan then follow your plan. पहले अपने प्लान को प्लान कीजिए, उसके बाद प्लान को फॉलो कीजिए, वरना कोई फ़ायदा नहीं है। साथ में रहेंगे, सक्सेस लेंगे, इसी बार लेंगे, पीटी क्लियर करेंगे, मेंस भी क्लियर करवाऊंगा, ये मेरी गारंटी है। मिलेंगे अगले वीडियो में, बाय बाय।